शारदे में बच्चों। बच्चों, आज हम हमारे हिंदी व्याकरण का पहला पाठ, भाषा और व्याकरण पढ़ने जा रहे हैं। भाषा और व्याकरण आपने पिछली कक्षा में भी पढ़ा था कि भाषा क्या है और व्याकरण क्या है। अगर हमें हिंदी भाषा अच्छे से सीखनी है, अर्थात कोई भी भाषा अगर हमें सीखनी होती है, बेशक वो अंग्रेजी हो, हिंदी हो, संस्कृत हो, उर्दू हो तो हमें उसका व्याकरणिक ज्ञान होना बहुत आवश्यक है। इसी प्रकार से जब हम हिंदी का ज्ञान कर रहे हैं तो हमें भाषा, व्याकरण का ज्ञान होना अति आवश्यक है। सर्वप्रथम तो ये कि भाषा क्या है। भाषा जिस माध्यम से हम अपने विचार दूसरों तक पहुंचाते हैं और दूसरों के विचारों को हम समझ सकते हैं, ग्रहण कर सकते हैं, वह भाषा है। भाषा ही एक ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा हम अपनी बात दूसरों तक पहुँचा सकते हैं। भाषा में भावों, विचारों तक दूसरों तक पहुँचाने का एक साधन है, पर इस साधन को हम भाषा नहीं कहते हैं। भाषा का संबंध तो मनुष्य के मुख से उच्चारित होने वाली ध्वनियों, उन ध्वनियों से बने शब्दों तथा वाक्यों से, जिन्हें या तो व्यक्ति बोलकर प्रकट करता है या फिर लिखकर प्रकट करता है। अब उच्चारित भाषा क्या है? भाषा का बोलचाल वाला रूप ही उच्चारित भाषा है। उच्चारित भाषा या मौखिक भाषा का इतिहास बहुत पुराना है। जब से मनुष्य का जन्म हुआ है, तभी से उसने बोलना आरंभ कर दिया। उच्चारित भाषा का आधार मुख से उच्चारित की जाने वाली स्वर तथा व्यंजन ध्वनियाँ होती हैं। ये ध्वनियाँ आपस में मिलकर तरह तरह के शब्द बनाती हैं। इन्हीं शब्दों का प्रयोग हम विभिन्न वाक्यों में करते हैं और उच्चारित भाषा का प्रयोग व्यक्ति तभी करता है जब कोई श्रोता उसके सामने होता है, मतलब कोई सुनने वाला सामने होता है, तभी वो इन ध्वनियों का प्रयोग करता है, उच्चारण करता है। इस प्रकार उच्चारित भाषा ध्वनियों पर आधारित होती है। भाषा के इस रूप की कमी यही है कि यह उच्चारित होते ही समाप्त हो जाती है, अतः यह भाषा का अस्थायी रूप है, यानी कि भाषा का मौखिक जो रूप है वो अस्थायी है। इसका स्थायी रूप लिखित होता है, क्योंकि लिखित रूप लिखा जाता है और वो कई समय तक सुरक्षित रहता है। जब श्रोता हमारे सामने नहीं होता तब हम अपने मन की बात को लिखकर दूसरों तक पहुंचाते हैं। भाषा को लिखने के लिए हर भाषा में प्रत्येक ध्वनि के लिए कुछ लिखित चिन्ह बना लिए जाते हैं। ये लिखित चिन्ह ही लिपि चिन्ह कहलाते हैं। ठीक है, प्रश्न ये आ सकता है कि लिपि चिन्ह क्या होते हैं, तो ये लिखित चिन्ह ही लिपि चिन्ह कहलाते हैं। शब्दों तथा वाक्यों शब्दों तथा वाक्यों का लेखन इन्हीं वर्णों के माध्यम से किया जाता है। इस तरह से लिखित भाषा वर्णों पर आधारित होती है। भाषा का यह रूप स्थायी होता है क्योंकि यह कभी समाप्त नहीं होता। तो अब हम देख लेते हैं कि भाषा के मौखिक रूप और लिखित रूप में क्या अंतर है। भाषा का जो उच्चारित यानी कि मौखिक रूप है वो भाषा का आधार ध्वनि है और लिखित रूप में वर्ण है।
मौखिक रूप में वो बोलकर व्यक्त की जाती है बात को, लिखित रूप में लिखकर व्यक्त किया जाता है। मौखिक रूप में भाषा का अस्थायी रूप होता है, लिखित रूप में स्थायी रूप होता है। मौखिक रूप भाषा गतिशीलता होती है और जबकि लिखित में वह गतिशील नहीं होती, स्थिर होती है। मौखिक रूप में भाषा भाषा का प्रधान रूप है और लिखित भाषा में भाषा का गौण रूप है। ठीक है, तो हमें ज्ञान हुआ कि भाषा के दो रूप हैं, एक मौखिक और दूसरा लिखित। और लिखित जो रूप है वही क्या है, मेन रूप है, वह स्थायी रूप है। अब है व्याकरण। व्याकरण क्या है? जैसा कि मैंने पहले बताया कि हर भाषा के कुछ नियम होते हैं और इन्हीं नियमों को ध्यान में रखकर हम उस भाषा के शुद्ध अशुद्ध रूपों को निर्धारित करते हैं। उदाहरण के लिए हिंदी भाषा का नियम है कि वाक्य में क्रमशः कर्ता, कर्म एवं क्रियाएं आती हैं। जैसे कर्ता, कर्म, क्रिया में बच्चा दूध पी रहा है, बच्चा क्या है, कर्ता, दूध दूध क्या है, कर्म है, और क्रिया क्या हो रही है, पी रहा है। इसी प्रकार से जब अंग्रेजी में हम लिखते हैं इसे तो क्या, जैसे अंग्रेजी में लिखा जाए the child is drinking milk. यदि भाषा के नियमों का ध्यान न रखकर हिंदी में कहता बच्चा पी रहा है दूध, तो यह वाक्य बिल्कुल अशुद्ध होता। पर अंग्रेजी और हिंदी दोनों में लिखने का तरीका ही अलग होता है। हिंदी में जैसा बोला जाता है वैसा ही उसको लिखा जाता है, परंतु अंग्रेजी में ऐसा नहीं होता है। भाषा के नियमों का अध्ययन जिस शास्त्र के अंतर्गत किया जाता है उसी शास्त्र को व्याकरण कहते हैं। व्याकरण के अंतर्गत नियमों का अध्ययन प्रमुख रूप से तीन शीर्षकों के आधार पर किया जाता है: वर्ण विचार, शब्द विचार और वाक्य विचार। वर्ण विचार वह छोटी से छोटी इकाई जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते, और आ और वर्णों के मेल से ही शब्द बनता है और शब्दों के मेल से वाक्य बनते हैं। तो हमने इस पाठ के अंतर्गत क्या क्या पढ़ा कि भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने भावों विचारों को दूसरों तक पहुंचाता है। इशारों द्वारा किया गया संप्रेषण भाषा नहीं कहा जा सकता। भाषा के दो रूप हैं, मौखिक और लिखित। उच्चारित भाषा का आधार ध्वनियाँ तथा लिखित भाषा का आधार वर्ण होता है। किसी भाषा के उच्चारित रूपों को लिखकर प्रस्तुत करने का ढंग लिपि है। देवनागरी लिपि में हिंदी, संस्कृत, नेपाली, बोडो, मराठी आदि भाषाएँ लिखी जाती हैं। भाषा के नियमों का अध्ययन जिस शास्त्र के अंतर्गत किया जाता है उसे व्याकरण कहते हैं। व्याकरण के तीन तीन अंग होते हैं, वर्ण विचार, शब्द विचार और वाक्य विचार। अब इसके बाद हम जरा इसका अभ्यास देख लेते हैं। निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। भाषा किसे कहते हैं? देखिए इन सब के उत्तर आपको इसी में मिल जाएंगे कि भाषा किसे कहते हैं। पहला प्रश्न जैसे दिया गया है, एक मिनट, पहला प्रश्न जैसे दिया गया है तो हमने जो सीखा वहीं पर इसका उत्तर दिया गया। भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने भावों, विचारों को दूसरों तक पहुंचाता है। भाषा के कौन से दो रूप हैं? भाषा के दो रूप हैं, मौखिक और लिखित। मौखिक भाषा तथा लिखित भाषा में क्या अंतर होता है? तो मौखिक भाषा और लिखित भाषा में अंतर ये यहाँ पर दिया गया है। आप इस उत्तर को लिख सकते हैं यहाँ पर कि उच्चारित भाषा का आधार ध्वनि है और लिखित भाषा का आधार वर्ण है, ठीक है? जितने आप पॉइंट देना चाहते हैं, अगर वन मार्क में पूछा है तो वन वन पॉइंट दे देना, अगर पाँच में पूछा है तो पाँच नंबर का भी इस उत्तर को लिख सकते हैं। लिपि चिन्ह क्या होते हैं? लिपि चिन्ह क्या होते हैं? जिनके द्वारा, ये देखिए इसका उत्तर भी यही दिया गया है। हम थोड़ा सा ऊपर चलते हैं कि लिपि चिन्ह क्या है। भाषा के लिए लिखित रूप, ठीक है, ये इसका उत्तर है। कहाँ पे है ये? वन मिनट, ये रहा, यहाँ पे हम आते हैं तो ये है लिपि चिन्ह, ठीक है, कि लिखित चिन्हों को ही लिपि चिन्ह कहा जाता है। भाषा को लिखने के लिए हर भाषा में प्रत्येक ध्वनि के लिए कुछ चिन्ह लिखे गए हैं, उन्हें ही लिपि चिन्ह कहा जाता है, ठीक है। मैं इनके उत्तर आपको इसी में बता रही हूँ ताकि आपको ज़्यादा परेशानी ना हो ढूंढने में। व्याकरण का क्या कार्य है? देखिए ये भी उत्तर यही लिखा गया है। व्याकरण का क्या कार्य होता है? भाषा के नियमों का अध्ययन कराना ही व्याकरण का कार्य होता है, यानी कि शुद्धता का ज्ञान हमें व्याकरण कराता है। व्याकरण में नियमों का अध्ययन किन तीन शीर्षकों के अंतर्गत किया जाता है? ये देखिए लास्ट वाला पॉइंट, ये देखा है, व्याकरण के तीन अंग होते हैं, वर्ण विचार, शब्द विचार और वाक्य विचार। तो चलिए ये हमने इसके प्रश्न किए, अब हम इसके सही गलत का उत्तर इन पे चिन्ह लगाते हैं। पहला प्रश्न है, विचारों को व्यक्त करने का साधन ही भाषा है, क्या सही है? बिल्कुल सही। भाषा में केवल बोलकर ही हम अपने विचार व्यक्त कर सकते हैं, नहीं लिखकर भी व्यक्त कर सकते हैं, तो गलत। उच्चारित भाषा का आधार वर्ण है, गलत। इशारों में बात करने को भी भाषा कह सकते हैं, नहीं, गलत। उच्चारित भाषा को लिखित रूप में व्यक्त करने के लिए किसी न किसी लिपि का सहारा लिया जाता है, सही। हिंदी तथा उर्दू दो अलग अलग भाषाएं हैं, हिंदी तथा उर्दू दो अलग अलग भाषाएं हैं, नहीं, गलत। अंग्रेजी की लिपि रोमन है, सही। व्याकरण हमें भाषा के शुद्ध अशुद्ध रूप का ज्ञान कराता है, सही। रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। भाषा वह साधन है डैश जिसके द्वारा हम अपने विचारों को दूसरों तक पहुंचाते हैं, तो क्या है? साधन। भाषा के दो रूप होते हैं, पहला उच्चारित और दूसरा लिखित। मौखिक भाषा भाषा का स्थायी रूप है। मौखिक भाषा भाषा का स्थायी रूप होता है।
और मराठी भाषा की लिपि का नाम, मराठी भाषा की लिपि क्या है? देवनागरी है। निम्नलिखित भाषाएँ किस लिपि में लिखी जाती हैं? नेपाली, देवनागरी और जर्मन, रोमन, उर्दू, फारसी, संस्कृत, देवनागरी, हिंदी देवनागरी और पंजाबी गुरुमुखी। तो चलिए बच्चों, हमने इस वीडियो में हमारी हिंदी व्याकरण का पहला पाठ पढ़ा और उसका अभ्यास कार्य भी देख लिया। इसके साथ आपको एक पीडीएफ फ़ाइल मिलेगी जिसमें आप उत्तर लिख सकते हैं। तो चलिए मैं बलकेश मीना अब आपसे विदा लेती हूँ। धन्यवाद।